आज दोस्तों हम बात करेंगे मैरीगोल्ड के पौधे के बारे में, जिन पे आप बहुत सारे फूल ले सकते हो, पर तीन चार चीज़ें करनी आपको बहुत ज़रूरी हैं जिसके साथ आपके पौधे पे अच्छे खासे फूल आएंगे। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा अगर आप ऐसे ही फूल पाना चाहते हो अपने पौधों पे जिसके साथ आपके पौधे बहुत ज़्यादा बढ़िया लगेंगे और एक टाइम पे ऐसे फूल बहुत कम देखने को मिलते हैं। मैं हमेशा यही कोशिश करता हूँ कि मेरे पौधे ज़्यादा से ज़्यादा खिलें। और साथ में दोस्तों अगर आप अभी मैरीगोल्ड के पौधे हैं उनकी कटिंग बनाना चाहते हैं, वो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा, आप ज़रूर बनाएं। क्योंकि क्या होता है दोस्तों, जब भी हम कोई नया पौधा लगाते हैं उनको शेप देने के लिए हम उनकी कटाई शटाई करते रहते हैं, जिनमें से कुछ कटिंग्स बनती हैं। जैसे अब ये वाले पौधे की देख सकते हो, मैंने कुछ पौधे की जो कटिंग्स हैं वो ले ली थी और उनको मैं बहुत ही आसानी से, आपने कुछ भी नहीं करना, ना आपको रूटिंग हार्मोन की ज़रूरत है, क्योंकि जब भी कोई पौधे का सीज़न आ जाता है उस वक्त पौधा बहुत अच्छे से फूल देने में सहायक रहता है और जड़ें निकालने में भी जो कटिंग है सहायक रहती है। इसलिए आपने नॉर्मल जो कटिंग्स लेनी है उनको लगा देना है और विद इन फिफ्टीन डेज़ देखोगे आपके पौधे का बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रूट सिस्टम बना होगा। और अभी आपको मैं एक अपडेट भी दिखा देता हूँ जो मैंने कटिंग करीब बीस दिन पहले लगाई थी। आप देख सकते हो ये वाली कटिंग है जो मैंने बीस दिन पहले लगाई थी और इसमें जो रूटिंग है तो आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया हुई है। इसके साथ आपको भी पता है दो फ़ायदे हो गए हैं, एक पहला पौधा जो जिससे हमने इसकी कटिंग ली थी वो भी अच्छे से ब्लूम करेगा और दूसरा ये पौधा जिसको हम पाँच छः इंची के गमले में लगा के कहीं पे भी रख सकते हैं, बहुत बढ़िया तरीके से ये ग्रो कर करना शुरू कर देगा। चाहे आप इनकी भी पिंचिंग कर सकते हो अगर आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फूल लेना चाहते हो, जिसके साथ आपके पौधे पे बहुत बढ़िया फूल देखने को आपको मिलेंगे। ये थी दोस्तों कटिंग के अलावा आपको और क्या करना चाहिए वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे आपने कोई पौधा लिया है उसको Fertiliser देना भी बहुत ज़रूरी रहता है। मेरे हिसाब से जो मैं Fertiliser हमेशा देने की कोशिश करता हूँ वो है DAP. DAP दोस्तों होती है डायमोनियम फॉस्फेट, जिसमें रूट ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा एलिमेंट्स पाए जाते हैं। अगर आपका पौधा अच्छे से रूटिंग नहीं अच्छे से कर रहा है या फिर पौधे में जो पीलापन आ रहा है तो आपको डीएपी ज़रूर डालनी चाहिए। अगर हम बात करें कैसे आपको कितने इसके ग्रेनुअल्स डालने चाहिए, अगर आपका पौधा सात या आठ इंची के गमले में लगा है, मिट्टी भी उतनी है, तो आप उसमें सात से आठ ग्रेनुअल्स डाल सकते हैं। मैं हमेशा यही कहता हूँ अगर कोई आप पौधा लगाते हो उसकी आपको न्यूट्रिशन रिक्वायरमेंट समझनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी ज़रूरी होती है। जैसे आपको पता है मैरीगोल्ड का पौधा है, इसके जो फूल हैं बहुत ज़्यादा समय के लिए खिले रहते हैं, इसीलिए इसको रेगुलर जो फर्टिलाइजिंग है दस दिन बाद ज़रूरी होती है। उसमें आप गोबर खाद भी डाल सकते हो या फिर डीएपी सिंपली जो मेरे पास नॉर्मल ग्रेनुअल्स है वो डाल सकते हो। इसका मतलब ये नहीं है कि आपने गोबर खाद नहीं डालनी है। जब आप इस पौधे को पहली बार लगाओगे मिट्टी बनाते वक्त इसमें बीस से पच्चीस परसेंट आपको कोई भी कंपोस्ट हो वो ज़रूरी डालनी है, जिसके साथ इसको स्लो रिलीज़ का जो Fertiliser है एक मिलता रहे और आपके पौधे में बिल्कुल भी ग्रोथ की कमी ना रहे। जो मेरे पास ये सभी पौधे हैं ये सफ़ेद फूलों वाला जो गेंदा है जिसमें सफ़ेद फूल आते हैं और बहुत अच्छे से ये फूल निकालता है।
और दोस्तों हमारा तीसरा जो सबसे ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम होती है कि पौधे में कर्लिंग की समस्या या फिर कोई ऐसा जो आप कह सकते हैं बैक्टीरिया या वायरस आ जाता है जिसके कारण कर्लिंग बहुत ज़्यादा पौधे में होने शुरू हो जाती है। गेंदे के पौधे में अक्सर देखा जाता है और बहुत सारे हमारे जो व्यूअर्स हैं, मैं भी बहुत अच्छे से हम गेंदे के पौधे लगाते हैं कि इस पर बड़े बड़े फूल आएंगे, जब ये बीमारी आती है तो फूल बहुत छोटा रह जाता है। इसके लिए दोस्तों आप क्या कर सकते हैं वो मैं आपको सिंपली बताऊँगा। घर पर ही आपके वो चीज़ पड़ी होगी जिसका नाम है बेकिंग सोडा। बेकिंग सोडा दोस्तों बहुत अच्छा रहता है। ये क्या करता है कि पौधे में कोई भी बैक्टीरिया है या फंगल इन्फेक्शन है उसको बहुत ज़्यादा जल्दी से ख़त्म कर देता है। जहाँ तक मैंने देखा है और मैंने सुना भी है और वीडियो में आपको मैं दिखाऊंगा भी कैसे आपने इसका प्रयोग करना है। बेकिंग सोडा दोस्तों क्या होता है कि हम दूसरे पौधों पे भी स्प्रे कर सकते हैं। मैंने वीडियोस बहुत सारी इस पर बना रखी हैं, जैसे गुलाब के पौधे पे अगर उस पर कर्लिंग की समस्या आती है, आपको क्या करना है, सिर्फ आधा टीस्पून दो लीटर पानी के लिए लेना है और उसको मिक्स करके कोई भी पौधे पे ऐसी समस्या है या फंगस आनी शुरू हो जाती है उस वक्त आप इसको डाल सकते हैं, जिसके साथ पौधे में जो फंगस की समस्या है वो जल्दी से जल्दी सॉल्व हो जाएगी। और दोस्तों अगर आप पौधों को बीज से लगाना चाहते हो वो भी आप अभी लगा सकते हो। बीज से लगाना सबसे ज़्यादा बेस्ट रहता है मेरे हिसाब से, क्योंकि आप बहुत सारे पौधे इकट्ठे कर सकते हो और बहुत बढ़िया वैरायटीज़ आपको नर्सरी से मिल सकती हैं या फिर बीज के द्वारा मिल सकती हैं। बीज लगाने के लिए दोस्तों इनको टेम्परेचर जो चाहिए होता है वो 35 डिग्री के नीचे चाहिए होता है और इनको सिंपली आप कोकोपीट प्लस वर्मी कंपोस्ट के मिक्सचर में बहुत ही आसानी से लगा सकते हैं। ऐसे ही दोस्तों बीज लगाने के लिए जो आपको सोर्स भी होना चाहिए जहाँ से आप अच्छी क्वालिटी के बीज ले सकते हैं। जो आप अगर आप इसके बीज लेना चाहते हैं तो आप गार्डन दोस्त की वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। वहाँ पे आपको सभी इंपोर्टेड मैरीगोल्ड के बीज मिल जाएंगे, पेंजी ब्लैक, ऐसे सभी रेयर सीड्स मिल जाएंगे और आप एक बार ज़रूर चेक कर सकते हैं और कोई भी आपको पौधा पसंद आए या बीज पसंद आए आप ले सकते हैं। और दोस्तों हमारा जो अगला जो पॉइंट है वो भी बहुत ज़रूरी है कि पिंचिंग। पिंचिंग करना दोस्तों हर एक मैरीगोल्ड में ज़रूरी रहता है जो बड़े फूल देता है मेरे हिसाब से, क्योंकि अगर आप एक फूल लोगे वो बड़ा तो आएगा, उसके बाद आपका पौधा बिल्कुल भी ग्रो नहीं कर पाएगा, वहाँ पे उसका जो लाइफ साइकिल है वो ख़त्म हो जाता है। अगर हम उसकी बीच में से पिंचिंग कर देते हैं तो क्या होता है, जो सराउंडिंग में जो इसके साथ साथ में कोई भी ब्रांच होती है जो देख सकते हैं उसमें बहुत ज़्यादा तेज़ी से ग्रोथ होने लग जाती है और पौधा बहुत जल्दी से बुशी और घना हो जाता है। जितना ज़्यादा पौधा घना होगा उतना ज़्यादा उसकी अच्छे से केयर हम कर पाएंगे और वो पानी अच्छे से लेगा और सभी बीमारियों से भी दूर रहता है। इसलिए आप पिंचिंग ज़रूर करें। और पिंचिंग करने का भी एक टाइम होता है, जब आपको बर्ड इसकी दिखने लग जाए उस वक्त ही आप पिंचिंग कर दें, उसको बर्ड को बड़ा ना होने दें, जिसके साथ एनर्जी गेंदे का पौधा उसमें लगा देगा। और अगर आप उसके बाद पिंचिंग करोगे तो आपको वैसा जो प्रोडक्ट है आपका या फिर आपके रिजल्ट है नहीं मिलेगा जैसा आप चाहते हो। ऐसे ही दोस्तों आप इनके पिंचिंग करेंगे तो आप देख सकते हो ऐसे आपके पौधे हो जाएंगे। सामने आपने देखा होगा ये वाइट मैरीगोल्ड है, इसमें मैंने दस पंद्रह दिन पहले पिंचिंग की थी और बहुत अच्छे से इनमें जो जो बुशीनेस है वो आने लगी है। ये दोस्तों कुछ चीज़ें हैं जो आप कर सकते हैं अपने मैरीगोल्ड के पौधे में। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। आगे मैं एक और वीडियो लेकर आऊँगा जिसमें मैं आपको इसके फूल खिले हुए दिखाऊंगा। So please please do subscribe my YouTube channel, also click the bell icon to get regular update from my channel. अगर आपको कोई और क्वेश्चन आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो।